हेलो दोस्तों, laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो और एक नए laptop के साथ। जी हाँ, आज हम लेके आए हैं dell का G15 gaming laptop। बड़ा ही भारी laptop है, बॉक्स उठाते ही ऐसा लगा कि पता नहीं हमने क्या उठा लिया। G15 है, double five three zero model number, i five thirteen generation के साथ, सोलह जीबी Ram, पाँच सौ बारह जीबी SSD और R T X thirty fifty six G B graphics आपको इसमें dell ने दिया है, जिस laptop को आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं। ये laptop हमें प्रोवाइड कराया है dell इंडिया ने, और जो प्रोवाइड कराया है ये है करोल बाग में है, दिल्ली के अंदर करोल बाग में dell एक्सक्लूसिव स्टोर, जिनके थ्रू ये laptop हमें मिला है। अगर कभी आपने dell का laptop लेना हो, आप इस स्टोर पे विजिट जरूर कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डिस्काउंटेड रेट पे laptop मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में हमने इसके कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। मैं आपको और बता दूं, ये laptop अनबॉक्स होने के बाद कंपनी को वापस चला जाता है। अगर आपने हमारा laptop Master चैनल subscribe नहीं किया तो subscribe जरूर कर लीजिएगा, और हाँ, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। आगे भी हम नई नई धमाकेदार वीडियोस आपके लिए लेके आते रहेंगे। बेल आइकन प्रेस करने से जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन जब ही मिल जाएगा कि नई वीडियो अपलोड हो गई है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, करते हैं laptop को अनबॉक्स। तो दोस्तों laptop हमने अनबॉक्स कर लिया है। इसमें एक पावर कॉर्ड मिली है, बड़ी हैवी पावर कॉर्ड है, मतलब इसको तो ऐसा ऐसा लग रहा है कि सब कुछ बॉडी बिल्डिंग के लिए बनाया गया है। हैवी पावर कॉर्ड है काफी। एडेप्टर, जी हाँ, ये पावर एडेप्टर है, 240 वाट का पावर एडेप्टर जो dell ने अपने इस laptop के साथ आपको दिया है। राउंड पिन का पावर एडेप्टर है। अगर किसी को ये सर पे मार दो तो वैसे उसका सर फट जाए, इतना हैवी है ये। देखिए दोस्तों, ये है laptop. देखिए अगर मैं वेट की बात करूं तो ये 2.8 केजी का laptop है। जी हाँ, 2.8 केजी का काफी हैवी laptop है। अगर आप इसका डिजाइन, पहले मैं बीच में से ये निकाल देता हूं। देखिए आप देखेंगे तो हर तरफ वेंटिलेशन के लिए dell ने जगह रखी हुई है। यहाँ वेंटिलेशन है, रबड़ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पे देखिए, यहाँ बैक साइड पे आपको पोर्ट्स भी दिखाई दे रहे हैं और वेंटिलेशन भी आपको दिखाई दे रहा है। साइड में भी अगर आप देखेंगे तो भी आपको वेंटिलेशन के लिए दोनों साइड में जगह मिल रही है। dell ने इसके वेंटिलेशन का काफी ख्याल रखा है। एच एक्स प्रोसेसर है इसमें आई फाइव। देखिए बिल्ड laptop बड़ा हैवी है तो बिल्ड क्वालिटी भी डेफिनेटली हैवी होगी। तो दोस्तों देखते हैं laptop की कॉन्फ़िगरेशन क्या है, इसमें पोर्ट्स dell ने आपको क्या-क्या दिए हैं। laptop के लेफ्ट साइड में अगर आप देखेंगे तो आपको सिर्फ दो पोर्ट दिखाई देंगे। दो पोर्ट्स में जो है दोनों के दोनों ही आपके यूएसबी टाइप ए हैं 3.2। laptop के राइट साइड में भी आपको सिर्फ दो ही पोर्ट दिखाई देंगे और वेंटिलेशन दिखाई देगा, जिसमें एक है आपका आर जे फोर्टी फाइव और दूसरा आपका 3.5 mm का कॉम्बो हेडफोन और माइक्रोफोन जैक। dell ने इस laptop में बैक साइड में भी पोर्ट्स दिए हैं। बैक साइड में अगर हम देखेंगे तो आपको चार पोर्ट्स आपको दिखाई देते हैं। जो एक पोर्ट्स है वो है USB type C 3.2 Gen 2 port है डिस्प्ले पोर्ट के साथ। एक आपको मिलता है HDMI 2.1 जिसपे आप कनेक्ट कर सकते हैं प्रोजेक्टर और एलईडी टीवी। साथ में आपको मिलता है USB 3.2 Gen 1 port और एक आपको लास्ट पे मिलता है चार्जिंग के लिए, laptop को चार्ज करने के लिए पोर्ट।
दोस्तों laptop की कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं, आपको इसमें क्या कॉन्फ़िगरेशन मिलती है। सबसे पहले देखेंगे प्रोसेसर, थर्टीन जनरेशन प्रोसेसर है, i five thirteen four fifty H X processor इसमें आपको मिल रहा है, one three four five zero H X gaming processor है, जिसकी बेस स्पीड है 2.4 गीगाहर्ट्ज। टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी के साथ ये प्रोसेसर आता है। क्लॉक स्पीड इसकी जो मैक्सिमम है वो है 4.6 गीगाहर्ट्ज। अगर मैं इसकी पावर की बात करूंगा तो जो एश्योर्ड मिनिमम पावर है वो 45 वाट है और जो एवरेज वाट है वो हम कहेंगे 45 से बढ़ के 55 हो जाती है और जो मैक्सिमम है इसकी वाट वो है 147। कोर की बात करेंगे तो 10 कोर आपको इस laptop में मिलते हैं, जिसमें 6 कोर जो है वो परफॉर्मेंस कोर है और 4 कोर है एफिशिएंट कोर है। तो जो मैक्सिमम इसकी 4.6 क्लॉक स्पीड है सिर्फ वो जाएगी 6 कोर के लिए, और जो 4 कोर के लिए मैक्सिमम क्लॉक स्पीड है वो है 3.4 गीगाहर्ट्ज। लॉजिकल प्रोसेसर की बात करेंगे वो 16 है और एल थ्री कैशे आपको इसमें मिलती है 20 एमबी की। मेमोरी की बात करेंगे 16 जीबी की मेमोरी है इसमें, डी डी आर फाइव है, 4800 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है, दो स्लॉट्स हैं, दो के दो यूज्ड है। laptop खोलेंगे, वैसे मैं बता दूं इसमें, अ, डिम मेमोरी लगी हुई है जो आप रिप्लेस कर सकते हैं। डिस्क की बात करेंगे 512 जीबी की SSD आपको इसमें मिलती है एनवीएमई की, जिसकी कैपेसिटी आपको 477 जीबी की मिल जाती है। ग्राफिक्स, ये यूएसडी ग्राफिक्स है। यहाँ जो हमारा मेन ग्राफिक्स है वो Nvidia GeForce RTX 3050 six GB D D R six आपको इसमें ग्राफिक्स मिलता है, जो इस laptop का सबसे मेन अट्रैक्शन पॉइंट आप कह सकते हैं। Dedicated GPU memory six GB, shared seven point eight, total thirteen point eight. लेकिन हमारे लिए जो मेन हम कहते हैं वो डेडिकेटेड हमारी सिक्स जीबी इसके अंदर आपको ग्राफिक्स मिलता है nvidia RTX। दोस्तों अगर ग्राफिक्स की मैक्सिमम ग्राफिक्स पावर की मैं बात करूं तो 95 वाट इसकी मैक्सिमम ग्राफिक पावर है।
दोस्तों अगर इसकी स्क्रीन की बात करें तो dell ने इस पे 15.6 इंच की फुल एचडी डिस्प्ले दिया है, जिसका रेजोल्यूशन 1920 बाई 1080 है, नॉन टच स्क्रीन है। लेकिन इसका जो अगर हम रिफ्रेश रेट की बात करें तो वो 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। इसके अंदर आपको एच डी कैमरा मिलता है 720p camera with single array digital microphone के साथ। तो दोस्तों laptop हमारा ओपन हो गया है, तो आइए देखते हैं इसमें। तो दोस्तों देखते हैं, अगर हम देखें हमें सिर्फ यहाँ पे फैन दिखाई दे रहे हैं, हमें प्रोसेसर ग्राफिक्स नहीं दिखाई दे रहा। प्रोसेसर ग्राफिक्स यहाँ लगे हुए हैं लेकिन बोर्ड के दूसरी तरफ है जो हम आपको खोल के नहीं दिखा पाएंगे, लेकिन वो दोनों हीट सिंक के थ्रू कनेक्टेड होंगे इन फैन के साथ। अगर मैं बात करूंगा तो हमने देखी थी Ram, यहाँ पे आठ आठ जी बी की दो Ram आपको मिलती है जो आप अपग्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको SSD देखने को मिल रही होगी, यहाँ पे SSD लगी हुई है 512 जीबी की। ये हमारा वाईफाई सिक्स एक्स आपको और ब्लूटूथ यहाँ पे मिल जाता है। आप बैटरी देख रहे हैं, बैटरी है हमारी 3 सेल की और 56 वर्क आवर्स के साथ। बाकी दो स्पीकर्स आपको दिखाई दे रहे हैं, यहाँ दो साइड में स्पीकर्स लगे हुए हैं जो dell ने आपको दे रखे हैं। इसमें आपको 15.6 इंचेस का फुल साइज बैकलिट कीबोर्ड मिलता है with numeric keypad and G key के साथ। तो दोस्तों आज हमने अनबॉक्स किया Dell gaming laptop gaming G15, जी हाँ 5530 हमने अनबॉक्स किया, जिसकी कॉन्फ़िगरेशन i5 13 generation में 16 जीबी Ram और 512 GB SSD, Nvidia graphic 3050 RTX 6 GB के साथ। तो दोस्तों अगर मैं इस laptop की बात करूं, पहले मैं इस laptop का ना प्राइस आपको बता देता हूं, उसी के बाद हम इसकी बात कर पाएंगे। देखिए मार्केट में dell ने ये जो laptop लॉन्च किया अप्रॉक्सीमेटली 1 लाख का laptop you launch किया है। जी हाँ, i5 है। देखिए अगर मैं बाकी सब चीज देख रहा था तो सब कुछ मुझे सही लगा, लेकिन मुझे एक दो इसके अंदर जो ड्रॉबैक दिखाई दिए वो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। सबसे पहले इसका वेट देखिए, आज की डेट में 2.4 केजी तक laptop आपको gaming मिल जाता है, मैक्सिमम 2.5 केजी आप कह सकते हैं, लेकिन ये laptop का जो वेट है वो 2.8 केजी है। जी हाँ, 2.8 केजी का laptop है। उसके बाद जो सबसे बड़ा ड्रॉबैक मेरे को इस laptop में देखने को वो मिला वो है स्क्रीन। देखिए gaming laptop अगर है तो उसकी रिफ्रेश रेट एटलीस्ट 144 हर्ट्ज की तो होनी ही चाहिए थी। या तो gaming laptop 50-60 की थाउजेंड की रेंज में है तो मैं समझ सकता था कि 120 हर्ट्ज आप दे सकते हैं। मेरे को ऐसा लगता है कि dell के पास बहुत सारी 120 हर्ट्ज की स्क्रीन आ चुकी है, क्योंकि पहले भी हमने एक dell का बेसिक laptop अनबॉक्स किया था, उसके अंदर i3 में भी 120 हर्ट्ज की स्क्रीन थी और 1 लाख रुपए के gaming laptop के अंदर भी 120 हर्ट्ज की स्क्रीन, जो मुझे थोड़ा सा अजीब लगा। देखिए gaming laptop के अंदर रिफ्रेश रेट काफी मैटर करता है। जब आप गेम खेल रहे होते हैं तो आपको एटलीस्ट 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट चाहिए होता है।
अगर मैं इन सबको हटा दूं तो i5 laptop है, आप वर्किंग करना चाहें तो आप कर सकते हैं कोरल ड्रॉ, फोटोशॉप, लेकिन कलर क्लैरिटी के लिए आप मत जाइएगा क्योंकि 45% एनटीएससी के साथ है, आपको 100% कलर क्लैरिटी बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। तो अगर मैं बात करूं तो आप एडिटिंग कर सकते हैं, कोरल ड्रॉ, फोटोशॉप, वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं, आप gaming कर सकते हैं। अगर आपको जिस गेम में रिफ्रेश रेट की जरूरत नहीं है तो वही gaming आप इजीली कर सकते हैं। 120 हर्ट्ज तक का इसका रिफ्रेश रेट आपको मिल जाएगा। dell ने इससे पहले भी 5520 laptop, gaming laptop launch किए थे, जिसमें आपको आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन मिल रहा था, उसमें भी 3050 RTX graphics था, उसमें रिफ्रेश रेट भी स्क्रीन की 144 हर्ट्ज थी। तो एक बार जरूर चेक करिएगा जब भी आप laptop लेने जाएं। देखिए dell इसके साथ आपको 1 ईयर ऑन साइट वारंटी देता है। आप अपग्रेड कराना चाहें तो अपग्रेड करा सकते हैं, 1 ईयर से 3 ईयर भी आप ले सकते हैं और एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन भी आप ले सकते हैं। जब भी आप dell एक्सक्लूसिव स्टोर पर जाएंगे तो वहां पे ISP से जरूर पूछिएगा कि आपकी वारंटी कितने में अपग्रेड हो जाएगी। बहुत ही नॉमिनल चार्ज, नॉमिनल चार्जेस के अंदर laptop और dell आपके laptop की वारंटी इंक्रीज कर देता है। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक जरूर करिएगा और हाँ, अगर दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल subscribe नहीं किया है तो चैनल subscribe जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। आगे भी हम नए नए laptop की वीडियोस आपके लिए लेके आते रहेंगे और जब भी वीडियो नई अपलोड करेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाएगा। आपका कोई सजेशन भी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नए laptop के साथ। जय हिंद।